तो आज हम Reasoning का एक टॉपिक odd one out का लेटर टाइप करेंगे। इससे पहले मैं odd one out का बेसिक CGL, CHSL, CPO में जो भी क्वेश्चन आए थे सारे करा चुका हूँ, उनको आप ज़रूर करें। आपको आने वाले जो भी एग्जाम है CGL, CHSL उसमें ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि उसी पैटर्न में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसी लॉजिक पे। तो आज हम शुरू करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस कैसे करनी है, पहले आपको खुद से सॉल्व करना है, फिर सॉल्यूशन देखना है। तो जो लेटर टाइप है odd one out का, इसमें इंपॉर्टेंट ये होता है कि आपको जो भी अल्फ़ाबेट है उनकी पोजीशन याद होनी चाहिए, ठीक है। जैसे ए की पोजीशन वन है, बी की टू है, जी की सेवन है, एच की एट है, ये सारी पोजीशन आपको याद होनी है चाहिए, ठीक है। याद कैसे होनी है, मैंने अपनी लेटर सीरीज के बेसिक वीडियो में बताया है। जैसे जी है तो जी की पोजीशन जो होती है सेवन होती है, और आप देखेंगे कि यहाँ पे सेवन बनता है। इस तरीके से मैंने वहाँ बताया कि आप कैसे याद कर सकते हैं। एट है, एट की पोजी-, एच की पोजीशन एट होती है और एट बनता है इसमें, तो ऐसे आप कर सकते हैं एच की पोजीशन एट। तो ये आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। इसलिए इससे एग्जाम में जो होता है एक क्वेश्चन होता है वो ईजिली हो जाते हैं, इसमें ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आती है। तो आप ज़रूर पहले पोजीशन याद कर लें, ठीक है। और दूसरा जो होता है odd one out में आपको वॉवल्स, कंसोनेंट ये भी देखना होता है, कई क्वेश्चनों में ये भी लॉजिक होता है। तो इसमें जो होता है odd one out में, इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है निम्नलिखित चार अक्षर समूह में से तीन अक्षर समूह किसी प्रकार से एक समान है और एक असमान है, असमान अक्षर समूह का चयन करें। तो तीन में जो होता है लॉजिक आपका सेम होता है, यानी कि किसी तरीके से वो एक समान होता है, एक आपका ऑड होता है, तो वो आपको इसमें सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अभी आपको पोजीशन लिख के बताता हूँ। एग्जाम में आपको पोजीशन नहीं लिखनी है, आपको सीधे करना है। तो यहाँ पे आप देखें कि इसमें जो पोजीशन है सी की तीन है, एफ की छः है, आई की नाइन है, बारह है। और नेक्स्ट में आप देखेंगे एम की यहाँ पे जो पोजीशन है तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस। और नेक्स्ट में आप देखेंगे सेवन, एट, नाइन, टेन। और यहाँ देखेंगे आपकी पोजीशन सोलह, उन्नीस, इक्कीस और आपकी चौबीस। तो इनमें गैप देखिए तीन से छः है प्लस तीन है, छः से नौ है प्लस तीन है, और नौ से बारह है प्लस तीन है। नेक्स्ट में देखें प्लस टू है, यहाँ देखें आपका प्लस टू है और यहाँ भी आपका प्लस टू है। और यहाँ गैप देखें प्लस वन है, ठीक है, प्लस वन का गैप है, प्लस वन का है, प्लस वन का है। और यहाँ आप देखेंगे प्लस तीन का है, फिर प्लस दो का है और प्लस फिर तीन है। तो आपको यहाँ सिमिलैरिटी दिख रही होगी। जो फर्स्ट तीन ऑप्शन है इसमें जो गैप है वो सब जो भी अल्फ़ाबेट है उनमें गैप जो है वो बराबर है। यहाँ तीन का है तो यहाँ भी तीन का है, यहाँ तीन, तो यहाँ आप देखेंगे सब में दो दो का है, यहाँ वन वन का है, लेकिन यहाँ पे पहले तीन का, फिर दो का, फिर तीन का है। तो यहाँ पे जो ऑड हो जाएगा वो आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो फोर्थ ऑप्शन होगा, ठीक है। आपका भी फोर्थ ऑप्शन ही आ रहा होगा, आप पहले खुद से प्रैक्टिस कर लें फिर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है, यहाँ पे आप देखें कि क्या हो सकता है। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे अभी आपको लिख के बता रहा हूँ, इनकी पोजीशन आपको एग्जाम में नहीं करना है, आप सीधे यहाँ देखेंगे कि तीन छः नौ बारह इस तरीके से आप वहाँ पे करेंगे, ठीक है, तभी जल्दी होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आप पोजीशन लिख लें, यहाँ पे पोजीशन जो है छः नौ बारह पंद्रह। उसके बाद इसकी पोजीशन देखेंगे, यहाँ पे जो पोजीशन है वो आपकी सोलह पंद्रह तेईस और यहाँ पे छब्बीस है। और यहाँ आप देखेंगे जो पोजीशन है वो इलेवन थर्टीन सेवनटीन और ट्वेंटी है। और यहाँ पे आप देखेंगे जो पोजीशन है वो आपकी सत्रह, बीस, तेईस, छब्बीस है। तो देख के आपको अंदाज़ा आ रहा होगा इसमें क्या है, ठीक है। यहाँ पे आप देखें, सॉरी यहाँ पे पोजीशन चौदह होती है इनकी। तो यहाँ पे आप देखेंगे सत्रह प्लस तीन बीस है, बीस तीन तेईस है, तेईस तीन छब्बीस है। और यहाँ भी आप देखेंगे इलेवन प्लस थ्री चौदह है और प्लस तीन सत्रह है और सत्रह और तीन आपका बीस है, ठीक है। तो इनमें आपकी, और यहाँ देखेंगे प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, तो किसी तरीके से जो तीन है ये आपके फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ आपके जो है आपके समान है। आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे माइनस वन हो जा रहा है, तो ये आपका डिफरेंट हो गया, आपको आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके तीन ऑप्शन जो है वो एक जैसे आ गए, तो आपका यहाँ पे ऑड हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है, सिंपल सा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि पोजीशन लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे इलेवन, ट्वेंटी फोर, दस और यहाँ पे तेईस। उसके बाद जो पोजीशन है नेक्स्ट, ये आपकी सेवन, फाइव, नाइनटीन और फिफ्टीन। और यहाँ जो पोजीशन है इसकी आप देखेंगे नाइन है, ट्वेंटी टू है, एट है, फिर उसके बाद आपका ट्वेंटी वन है। फिर आप पोजीशन देखेंगे आपकी तेरह है, फिर छब्बीस है, फिर आपकी बारह है, पच्चीस है। तो यहाँ पे आपको देख के अंदाज़ा आ रहा होगा, आप देखेंगे इलेवन से यहाँ पे माइनस वन हो रहा है और चौबीस से यहाँ पे माइनस वन हो रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो हो रहा है सात से उन्नीस माइनस वन नहीं हो रहा, तो ये ऑड हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे नौ से आपका आठ गए तो माइनस वन हुआ, और बाईस से आपका माइनस वन हुआ, तेरह से बारह गए माइनस वन है, और छब्बीस से पच्चीस गए माइनस वन। तो आपका जो ऑड आ जाएगा वो आपका सेकंड ऑप्शन आ जाएगा। लॉजिक आपको क्लियर होगा। आप यहाँ भी देख सकते हैं, जैसे आप बिना इनको लिखे करेंगे तो आप देखेंगे के से जे गया माइनस वन है, एक्स से डब्लू गया माइनस वन है। इस तरीके से आप करेंगे, आई से एच माइनस वन, वी से यू माइनस वन, ठीक है। आपको पोजीशन याद होंगी तो आप इजीली इन्हें कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। फिर से मैं यहाँ पे अगर पोजीशन लिखूँ तो मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे क्या हो सकता है। अगर पोजीशन नहीं लिखूँ तो मैं देखूँगा कि यहाँ से पी से क्यू गया, यानी कि सोलह सत्रह प्लस वन हुआ, सत्रह से बीस हुआ, बीस से चौबीस हुआ, ठीक है, सत्रह प्लस तीन। तो यहाँ देखिए डी से ई गया तो यानी कि प्लस वन यहाँ भी हुआ, और ई से जी गया तो प्लस यहाँ पे टू हुआ, फिर जी से जे गया तो प्लस थ्री हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो लिख के बता देता हूँ मैं, ये आपका सोलह सत्रह बीस चौबीस, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका आ जाएगा चार पाँच सात दस, और ये आपका जो आ जाएगा बीस इक्कीस तेईस छब्बीस, और यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका आ जाएगा तेरह चौदह सोलह उन्नीस। तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे प्लस वन हो रहा है, फिर प्लस टू हो रहा है, फिर प्लस थ्री हो रहा है। तो सेम यहाँ भी प्लस वन हो रहा है, प्लस टू हो रहा है, प्लस थ्री हो रहा है, सेम लॉजिक, ठीक है। यहाँ plus one plus two plus three हो रहा है। तो आपने देखा कि इन तीनों में जो आपका सेम लॉजिक आ गया तो आपका और जो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ प्लस वन तो हुआ, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया प्लस तीन।
जबकि यहाँ क्या हो रहा है plus two plus two plus two, ठीक है। तो plus one plus two plus three इस तरीके से इसमें जो लॉजिक है, तो ऑड आपका जो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है इसमें क्या होगा, ठीक है। वापस से यहाँ पे पोजीशन लिख लेते हैं, ये एटीन हो गया, फिर ये सेवनटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी। नेक्स्ट पोजीशन आपकी तेरह, बारह, चौदह, पंद्रह, ठीक है। ये पोजीशन ऐसे ही आपको याद होनी चाहिए, जैसे मैं लिख रहा हूँ तीन, दो, चार और यहाँ पे पाँच। नेक्स्ट आप देखेंगे छः, सात, आठ, दस। अब यहाँ पे आप लॉजिक ढूंढें क्या है, आप देखेंगे कि अट्ठारह से सत्रह हुआ, माइनस वन हुआ, ठीक है। फिर यहाँ देखेंगे आप तेरह से बारह हुआ, माइनस वन हुआ, तीन से दो हुआ, माइनस वन है, लेकिन यहाँ पे प्लस वन हो रहा है, तो आपको आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपका जो ऑड होगा वो फोर्थ ऑप्शन ही होगा। यहाँ पे आपके तीन सेम हो गया, आप इसे देख भी सकते हैं। यहाँ आपका प्लस टू हो रहा है, यहाँ आपका प्लस टू प्लस टू, ठीक है। फिर उसके बाद आपका माइनस वन हो जा रहा है, फिर माइनस वन हो रहा है, फिर माइनस वन हो रहा है। तो लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा, जो ऑड है यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है इसमें क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप यहाँ पे पोजीशन लिखेंगे तो आप देखेंगे कि ये सोलह है, एक है, फिर उन्नीस है, फिर बीस है, ठीक है। और नेक्स्ट में आप देखेंगे चार है, पाँच है। अब देखें यहाँ पे सोलह है, यहाँ एक है, तो यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं बन पा रहा होगा आपको। यहाँ पे तीन देखेंगे, फिर यहाँ सोलह से तीन यहाँ प्लस हो जा रहा है, ऐसे भी नहीं बन रहा है। आप इस इनकी पोजीशन देखेंगे तो आपको अंदाज़ा आ जाएगा शुरू में इस तरीके से यहाँ पे लॉजिक नहीं बन रहा है। तो यहाँ पे दूसरी चीज़ आपको क्या देखनी है, यहाँ पे अगर आप इसे पूरा देखेंगे तो आपको ये नज़र नहीं आएगा। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ जो है, जो मैं बता रहा हूँ यहाँ पे क्या है, जो मैंने आपको शुरू में बताई थी, आपको वॉवल्स पे भी ध्यान देना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे फर्स्ट ऑप्शन में एक वॉवल है, ए है, सेकेंड ऑप्शन में एक है, और थर्ड ऑप्शन में आपके दो हैं, और आपके फोर्थ ऑप्शन में एक है। तो आपने देखा कि फर्स्ट, सेकेंड और फोर्थ ऑप्शन में एक वॉवल है, जबकि थर्ड में आपके दो हैं। तो ऑड आपका कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा जून। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है, वापस से यहाँ पे पोजीशन लिख लीजिए, ठीक है। पोजीशन आपकी पाँच, छः, उन्नीस और आपकी बीस है, और यहाँ पे आप देखेंगे छः और आठ, फिर आप टी सत्रह और आपका भी बाईस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ, यहाँ नेक्स्ट आपका चार, सॉरी तीन, चार, सत्रह, अट्ठारह, और ये आपका एक, दो, पंद्रह, सोलह। तो यहाँ पे आपको देख के अंदाज़ा हो गया कि यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ भी प्लस वन है, यहाँ भी प्लस वन है, लेकिन यहाँ पे प्लस टू है। तो यहाँ पे जो ऑड होगा वो आपका सेकेंड ऑप्शन होगा। आप आगे चेक करेंगे, देखें उन्नीस से बीस प्लस वन यहाँ भी हुआ है, सत्रह से बाईस प्लस वन हुआ है, और यहाँ पे पंद्रह से सोलह प्लस वन हुआ है, ठीक है। सॉरी सत्रह से बाईस यहाँ पे प्लस वन नहीं, यहाँ पे आपका प्लस फाइव हुआ है, और यहाँ सत्रह से अट्ठारह प्लस वन हुआ है। तो आपने देखा जो आपका सेकेंड ऑप्शन है इसमें आपका ये एक जैसा लॉजिक नहीं आ रहा है, लेकिन फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ में सेम लॉजिक है। तो आपका ऑड जो हो जाएगा वो आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे आपको बताना है कि यहाँ पे क्या होगा, लॉजिक आपको ढूंढना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इनकी पोजीशन लिखेंगे आपका सत्रह उन्नीस छब्बीस है, और नेक्स्ट में आप लिखेंगे पंद्रह सत्रह बाईस है, और आपका ये आपका इलेवन तेरह बीस है, और यहाँ पे छः आठ पंद्रह है। तो यहाँ पे देखेंगे छः से आठ गया प्लस टू है, और आठ से पंद्रह प्लस सेवन है, यहाँ भी आपका प्लस टू है, यहाँ आपका प्लस सेवन है, यहाँ पंद्रह प्लस टू है, लेकिन यहाँ पे आपका कितना है प्लस फाइव है, और यहाँ आपका प्लस टू है, लेकिन यहाँ पे आपका कितना है प्लस सेवन है। तो आप देखें कि आपका जो पैटर्न है वो आपका फर्स्ट थर्ड और फोर्थ में सेम आ रहा है, तो ऑड जो हो जाएगा वो आपका सेकेंड ऑप्शन आंसर हो जाएगा, ये आपका ऑड है सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। ये ईजी क्वेश्चन होते हैं, बस आपको इनकी पोजीशन याद होगी तो आप देख रहे होंगे कितने आसानी से बन जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे क्या लॉजिक है। आप देखेंगे ये अट्ठारह है, उसके बाद ये उन्नीस है, ठीक है। फिर यहाँ आप देखेंगे एच आठ है, फिर दस है, फिर सोलह है, फिर सत्रह है, फिर बी डी। तो यहाँ पे आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे शुरू के देखें अट्ठारह उन्नीस हो गया, फिर उसके बाद बीस पच्चीस, फिर आप देखेंगे आठ दस बारह पंद्रह, फिर आपका है सोलह सत्रह अट्ठारह इक्कीस, और यहाँ आप देखेंगे दो चार छः एक। तो आप देखें कि यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ आपका प्लस टू है, यहाँ प्लस वन है, लेकिन यहाँ फिर से प्लस टू है, तो यहाँ पर ये लॉजिक नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ भी आप देखेंगे यहाँ प्लस फाइव है, लेकिन यहाँ प्लस तीन है, तो यहाँ इस टाइप का लॉजिक नहीं आ रहा। जब ये लॉजिक नहीं आता तो मैंने आपको बताया कि आपको एक बात और ध्यान रखनी है, वो क्या है, वॉवल्स देखने, ठीक है। ये आप शुरुआत में भी देख सकते हैं, ठीक है। ये आसानी हो, आसान होता है वॉवल्स देखना, तो आप शुरुआत में भी देख के इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि फर्स्ट ऑप्शन में आपका जो है कोई भी वॉवल्स नहीं है, और सेकेंड ऑप्शन में आपका ओ है, और अब थर्ड ऑप्शन में यू है, और उसके बाद आपका ए है। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा आर एस टी वाई, इसमें कोई भी वॉवल नहीं है और तीनों में है, ठीक है। तो इसका आंसर फर्स्ट ऑप्शन ऑड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आप पोजीशन लिख लीजिए आठ बारह सोलह, ठीक है। आप देख रहे हैं गैप जो है प्लस फोर का है, प्लस फोर का है। पी टी एक्स में आप देखेंगे सोलह बीस चौबीस, यहाँ भी जो गैप है वो प्लस फोर का है, यहाँ भी प्लस फोर का है। नेक्स्ट में आप देखेंगे बारह सोलह सत्रह, यहाँ पे आपका प्लस वन का गैप है, यहाँ प्लस फोर का है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा। आप नेक्स्ट चेक करेंगे, डी में आपका चार आठ बारह, तो यहाँ भी प्लस फोर का गैप है। तो आप देखेंगे कि इन सब में जो है फर्स्ट सेकेंड और फोर्थ ऑप्शन में प्लस फोर का गैप है, और थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर डिफरेंट हो जाएगा जो कि आपका ऑड है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो आपने देखा, अगर आपको पोजीशन याद है तो आप कितनी ईजिली इन क्वेश्चन को कर लेते हैं। इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता, तो बस आपको याद करनी है पोजीशन और कुछ जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको देखनी है। तो यहीं पे इसे ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.